हे गाइस, वेलकम बैक. चलिए इस ड्रामे का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। गाइस, हमने लास्ट पार्ट में देखा था कि बैम्बी बोलता है फ्रेंड से कि तुमने चीटिंग की है, ये डिश तुम्हारे टेबल के नीचे रखी थी वॉन ने, तुमने इसे नहीं बनाया है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स कहने लगता है कि ऐसी बात नहीं है, ये मैंने खुद बनाई है। तो बैम्बी कहता है तुम झूठ बोल रहे हो, मैंने खुद देखा था वॉन को तुम्हारे टेबल के नीचे एक डिश को रखते हुए। तो यहाँ पे बाय वॉन कहने लगती है वॉन से, वॉन क्या ये बात सच है? तो यहाँ पे वॉन फिर एक्सेप्ट करता है इस चीज़ को, कहता है हाँ ये सच है, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि फ्रेंड्स इस गेम को हार जाए। यहाँ पर कहने लगता है क्या हो कि वॉन ये तुमने ठीक नहीं किया, हमें फेयर गेम खेलना चाहिए था, चाहे हम इस गेम में हार जाते। यहाँ पे बैम्बी कहने लगता है क्या उसे, तुम तो ऐसे बोल रहे हो कि जैसे तुम्हें इस बारे में कुछ पता ही ना हो, ये सब कुछ तुम्हारा ही तो प्लान होगा। तो यहाँ पे वॉन कहता है बीच में, नहीं ये क्याओ का प्लान नहीं था, ये मेरा और पोंग का प्लान था, सिर्फ हमें ही इस बारे में पता था। यहाँ पर बैम्बी कहने लगता है कि फ्रेंड्स इस गेम को नहीं जीत सकता क्योंकि तुम लोगों ने चीटिंग की है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स यही कहता है कि चीटिंग नहीं की है मैंने, इस डिश को मैंने खुद बनाया है। तो बैम्बी उससे कहता है और कितना झूठ बोलोगे तुम अब। यहाँ पर फ्रेंड्स कहने लगता है दो मिनट रुको, हम देखते हैं वो वहाँ से जाता है और टेबल के नीचे जो डिश रखी होती है उसे लाकर उनके सामने रख देता है और कहने लगता है ये वाली डिश है जो कि वॉन ने होटल से मंगवाई थी, जो डिश मैंने तुम्हारे सामने प्रेजेंट की थी वो मैंने खुद ने बनाई थी। यहाँ पर ये देख के सभी हैरान होते हैं, साथ में वॉन और उसके फ्रेंड तो खुश हो जाते हैं। वॉन यहाँ पे कहने लगता है कि तुमने तो हमसे कहा था कि तुम्हें सिर्फ इजी कुकिंग करनी आती है, तो फिर तुमने ये सब कुछ कैसे कुक कर लिया? मुझे तो लगा था कि सिर्फ तुम्हें एग बनाना ही आता होगा। तो यहाँ पे कहने लगता है फ्रेंड्स, एक्चुअली ये कुकिंग जो मैंने की है आज वो मेरे लिए इजी ही है, बट मुझे ये नहीं पता था कि ये तुम्हें अच्छी लग सकती है और तुम्हें इसमें इतना टेस्ट आएगा। यहाँ पर ये सुन के सभी शौक होते हैं और सोडा भी कहने लगता है क्या तुम्हारे लिए इसे बनाना इजी था? इसे तो मैं भी नहीं बना पाऊँगा, इसमें बहुत टाइम लगता है और इसका टेस्ट अच्छा बनाना बहुत मुश्किल होता है। यहाँ पर उसकी तारीफ़ सब करने लगते हैं कि वाओ, फ्रेंड्स ने इतनी अच्छी डिश खुद अपने हाथों से बनाई है और उसने चीटिंग नहीं की है। यहाँ पर जो होता है बैम्बी उसका थोड़ा फेस बन जाता है। सभी लोग यहाँ पे तारीफ़ कर रहे होते हैं फ्रेंड्स की। तो यहाँ पे सोडा कहने लगता है कि मैं सरेंडर करता हूँ, इस गेम को फ्रेंड्स तुम ही जीते हो, मैं नहीं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स काफ़ी खुश हो जाता है और बाकी सब भी। यहाँ पे वो लोग तालियां बजाने लगते हैं फ्रेंड्स के लिए कि फाइनली इस गेम को फ्रेंड्स जीत गया है। यहाँ पे कहने लगता है बैम्बी से क्या हो, देखो मेरा मैन तुम्हारे मैन से ज़्यादा बेटर है, मैंने कहा था ना। तो यहाँ पे बैम्बी को थोड़ा बुरा लगता है। यहाँ पर उससे पूछने लगते हैं सभी कि तुमने ये सब कुछ कहाँ से सीखा।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स एक बहुत बड़े शेफ़ का नाम लेता है और कहता है, उन्होंने मुझे ये सब कुछ बनाना सिखाया है। उनका नाम सुनने के बाद सभी हैरान हो जाते हैं और कहते हैं, क्या तुम इतने बड़े शेफ़ से ये सब कुछ बनाना सीख कर आए हो? तो यहाँ पे कुछ पल्ले नहीं पड़ता है क्याओ को। तो क्याओ कहता है, कौन है वो पर्सन? तो यहाँ पे उससे कहने लगता है मोडंग, आप बिना कुछ नहीं जानते इस वर्ल्ड के बारे में, वो बहुत फेमस शेफ़ है, उनके हाथों में जादू है और वो बहुत अच्छा खाना बनाते हैं। तो क्या कहता है, ओह ऐसी बात है। यहाँ पर उससे कहता है पोंग कि तुमने तो हमसे कहा था फ्रेंड्स कि तुम काम चलाओ कुकिंग करते हो, पर इतनी अच्छी कुकिंग करते हो ये नहीं बताया था। यहाँ पे कहने लगता है उनसे फ्रेंड्स कि मैं कैसे बताता कि मैं ये सब कुछ बना सकता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता था कि मैं इतना टेस्टी बना पाऊँगा। लेकिन सभी यहाँ पे फ़िलहाल उसकी तारीफ़ कर रहे होते हैं। यहाँ पर काफ़ी इम्प्रेस नज़र आती है फ्रेंड्स से वाइवॉन, और वो उसकी तरफ स्माइल करते हुए देख रही होती है। यहाँ पे फ्रेंड्स भी उसकी तरफ स्माइल कर रहा होता है। तो यहाँ पे इस चीज़ को नोटिस करता है पोंग। यहाँ पे ऐसे लगता है कि जैसे वाइवन पसंद करने लगी है फ्रेंड्स को। सो इस तरीके से गाइस ये कंपटीशन यहाँ पे उनका फिनिश हो जाता है। हमें दिखाया जाता है आगे सोडा को अकेले बैठे हुए, वो यहाँ पे सैड सा फेस लेकर बैठा रहता है। तो उसके पास बैम्बी आता है। सोडा यहाँ पर बैम्बी से माफ़ी मांगने लगता है कि मैं फ्रेंड्स को गेम में नहीं हरा पाया। तो यहाँ पर उससे कहता है बैम्बी इट्स ओके, तुम्हें सॉरी बोलने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर उससे कहता है बैम्बी कि मुझे तो खुद नहीं पता था कि फ्रेंड्स जैसा पर्सन कुकिंग में इतना अच्छा हो सकता है। तो यहाँ पे जो सोडा होता है वो बैम्बी से कहने लगता है कि मैं उससे और कोई कंपटीशन भी करना चाहता हूँ और उसमें मैं उसे ज़रूर हराऊँगा तुम्हारे लिए। तो यहाँ पे उससे कहता है बैम्बी, इसकी ज़रूरत नहीं है सोडा, तुम मेरे लिए बहुत कुछ कर चुके हो, अब तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे उसे काफ़ी ध्यान से सोडा देखता रहता है। बैम्बी यहाँ पर उसे कहने लगता है कि कभी-कभी मुझे खुद नहीं पता होता कि मैं क्या कर रहा हूँ और क्यों कर रहा हूँ। उसके बाद लेट नाइट दिखाया जाता है। जब बैम्बी अपने रूम में आता है तो देखता है कि वहाँ पे क्याओ नहीं है। वो यहाँ पर अपना फ़ोन चेक करने लगता है और देखता है कि बहुत लेट हो गया है, लेकिन क्याओ अभी तक वापस नहीं आया है। बैम्बी यहाँ पर थोड़ा परेशान नज़र आता है। नीचे दिखाया जाता है मोडेंग और उसके मॉम को। मोडेंग अपनी मॉम के पैरों पे सर रख के लेटा रहता है। तो वहाँ पे बैम्बी आ जाता है तो उससे मॉम उसकी कहने लगती है कि तुम भी यहाँ पे आके बैठ जाओ। तो बैम्बी कहता है नहीं मॉम, अगर मैं ऐसा करूँगा तो फिर आपके पैरों में हर्ट होगा। ये सुन के एकदम से उठ जाता है मोडेंग और कहने लगता है ब्रदर आपकी बात सुन के तो ऐसा लग रहा है कि मैं मॉम को हर्ट कर रहा हूँ और फिर मुझे इसके लिए गिल्टी फील होना चाहिए। यहाँ पे बैम्बी हंसने लगता है और उनके पास ही बैठ जाता है। यहाँ पे उनसे पूछने लगता है बैम्बी कि क्या क्या वो आज अंकल प्राश के घर पे रहने वाला है?
तो यहाँ पर कहने लगता है मॉडर्न, नहीं वो अंकल प्राज के घर पे नहीं है, बल्कि वो तो फ्रेंड्स के घर पे है, वो उनसे कुकिंग सीख रहा है। यहाँ पे कहने लगती है मॉडर्न की मॉम भी कि हाँ मुझे भी नहीं पता था कि फ्रेंड्स इतनी अच्छी कुकिंग करता होगा। यहाँ पर जो बैम्बी होता है वो कहने लगता है ओह मुझे लगा कि शायद वो आज नहीं आएगा वापस, इसलिए बस मैं तो खुश हो रहा था। और ऐसे बोल के वो अपने रूम में चला जाता है। यहाँ पे बैम्बी की मॉम कहने लगती है मोडेंग से, मुझे तो नहीं लग रहा था बैम्बी का फेस दिखे कि वो हैप्पी है, बल्कि वो तो थोड़ा सैड नजर आ रहा था। तो यहाँ पे कहने लगता है मॉडर्न, आपने सही कहा मॉम, मुझे लगता है कि वो क्याओ को मिस कर रहा है। यहाँ पे उसकी मॉम कहती है क्या वो क्याओ को मिस कर रहा है, इसका मतलब ये है कि बैम्बी को क्याओ के बारे में सब कुछ याद आ गया है। यहाँ पर कहता है मॉडर्न, हाँ मॉम मुझे भी कुछ ऐसा ही लगता है। और वो दोनों यहाँ पे हैप्पी होने लगते हैं। यहाँ पर जो होता है मोडेंग वो कॉल करता है वॉन के पास और उन्हें बताने लगता है कि जब मैंने बताया बैम्बी को कि आज क्या रहने वाला है फ्रेंड्स के घर पे, तो वो बहुत ज़्यादा जेलस नज़र आ रहे थे, पर ऐसा प्रिटेंड कर रहे थे कि उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ पर हम देखते हैं क्या उस दिन रहता है वॉन के घर पे और उसके साथ नाइट स्पेंड करता है। यहाँ पे वॉन कहने लगता है इसका मतलब ये है कि बैम्बी को सब कुछ याद है क्याओ के बारे में, अगर वो जेलस फील करेगा तो फिर वो ये चीज़ एक्सेप्ट भी कर लेगा। यहाँ पर कहने लगता है क्या वो तो ठीक है, लेकिन मेरे पास ज़्यादा टाइम भी नहीं है, ये सब कुछ जल्द से जल्द होना चाहिए। नेक्स्ट डे यूनिवर्सिटी में दिखाया जाता है कि बायवन अपने दोस्तों के साथ बैठी रहती है तो उसके पास फ्रेंड्स आता है और उसे एक लंच बॉक्स देने लगता है। कहता है कि तुम्हें मेरे हाथों की कुकिंग पसंद आई थी ना, तो ये मैंने स्पेशली तुम्हारे लिए बनाया है। यहाँ पे ये देख के खुश होती है बायवन। तभी दूसरी तरफ से वहाँ पे पोंग भी आ जाता है, वो भी उसे एक लंच बॉक्स देने लगता है, कहता है कि ये मैंने तुम्हारे लिए बनाया है। तो यहाँ पे पोंग से कहता है फ्रेंड्स कि तुम्हें तो कुकिंग करना नहीं आता है, तो ये तुमने नहीं बनाया होगा। तो पोंग उसे कहता है आजकल हम कुछ भी सीख सकते हैं वीडियोस को देखकर, तो मैंने भी ये सब कुछ सीख लिया है। बायवन यहाँ पर उन दोनों को ही देखकर स्माइल करती है और उसके बाद उनके लंच बॉक्स ओपन करने लगती है। यहाँ पे पोंग और फ्रेंड्स खुश हो रहे होते हैं कि मेरी कुकिंग पसंद आएगी ना कि तुम्हारी, इस तरीके से। यहाँ पर उसके जो फ्रेंड होते हैं बायवन के, वो कहने लगते हैं ओ माय गॉड तुम पे ये लोग कितना प्यार दिखा रहे हैं अपना। इस तरीके से यहाँ पे वो थोड़ा बायवन को टीज करने लगती है। यहाँ पे बायवन भी उन दोनों की तरफ देखकर स्माइल करती है। उसके बाद हम देखते हैं बायवन जब अपने फ्रेंड्स के साथ आ रही होती है तो उसके फ्रेंड पूछने लगते हैं उससे, तुमने किसे चूज़ किया है पोंग और फ्रेंड्स में से? तो बायवन कहती है कि अभी मैं कंफ्यूज हूँ, मैंने किसी को चूज़ नहीं किया है। वो यहाँ पे उन्हें बताने लगती है कि फ्रेंड्स का मुझे एक नया लुक देखने को मिल रहा है कि वो कितनी केयर कर सकता है किसी की, मैं उसके बारे में अभी जान रही हूँ। और पोंग पोंग तो बहुत अंडरस्टैंडिंग पर्सन है, वो मुझे बहुत अच्छे से समझता है, तो मैं कंफ्यूज हूँ कि मैं किसे चूज़ करूँ। तो यहाँ पे उसके फ्रेंड कहते हैं कि तुम बहुत टाइम लगा रही हो उन दोनों में से किसी एक को चूज़ करने में, हमारी भी बेताबी बढ़ती जा रही है कि तुम किसे चूज़ करोगी। तो यहाँ पे ये सुन के हंसने लगती है बायवन।